क्लास लाइव है। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को नमस्कार, आप सभी का हाथ जोड़ अभिनंदन इस प्यार भरी महफिल में। मैं आप सभी का प्यारा सा gopal verma आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे प्यारे दोस्तों, और आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप हर रोज सुबह साढ़े आठ बजे मुझे पढ़ाई करने के लिए ऐसे ही तैयार मिलते हैं। भगवान करे आप अपनी इस मेहनत में ज़रूर सफल हों और आप अपनी vocabulary के डर को मेरे साथ मिलकर पूरी तरह ख़त्म कर दें। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आप सभी के साथ मिल रहे पढ़ रहे हैं क्लास नंबर थर्टी वन है ना भैया आज हमारी क्लास, ठीक है। आज हमारी क्लास नंबर थर्टी वन हम आप सभी के साथ मिलकर पढ़ रहे हैं मेरे प्यारे से दोस्तों, और उम्मीद करता हूं कि सारी की सारी, ठीक है जी, मैं उम्मीद करता हूं आप सारी की सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है जी। चलिए क्लास लाइव हो गई है ना ठीक से, अच्छे से बेटा क्लास ठीक से चल रही है? एक बार सारे बच्चे फटाफट से आ जाओ। जय माता दी जी, सभी को राधे राधे, राम राम, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। क्या रखा है गुड मॉर्निंग में? क्या रखा है गुड मॉर्निंग में? गुड मॉर्निंग करने की बजाय आप ज्यादा अच्छा है जय माता दी बोलो, जय श्री राम बोलो, हैं, चरण स्पर्श गुरु जी बोलो, अच्छा लगता है। बताओ आप अपनी संस्कृति को छोड़ रहे हो, कम से कम चलो पेपर में हमारी इंग्लिश आती है तो इंग्लिश का माहौल हमें बनाए रखना पड़ता है, लेकिन जब आप अपने बात कर रहे हो तो कम से कम अपने गुरु को वो मान सम्मान दो जो आपको सच में देना चाहिए, ठीक है। हाँ तो जय माता दी, जय श्री राम, ठीक है, हाँ सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम। हाँ अपनी संस्कृति बहुत प्यारी है भाई, ठीक है। तो चलिए एक बार फिर से आप सभी को हाथ जोड़कर नमस्कार करता हूं मेरे प्यारे से दोस्तों। आज हम आप सभी के साथ वोकैबुलरीज की इस कहानी को पढ़ना शुरू करेंगे, तो भाई बिल्कुल आप लोगों को तैयार रहना है, ठीक है जी, बिल्कुल आप लोगों को अच्छे से तैयार रहना है। तो सबसे पहले हम इनको देख लेते हैं। चेहरा खूबसूरत है, लेकिन ये जो आंखों के बीच में लाइनें बनी हुई है, इस आंखों के बीच में बनी हुई लाइन को हम एक शब्द से जानते हैं और इसे हम पढ़ते हैं फ्राउन। फ्राउन का मतलब होता है आईब्रोज को सिकोड़ कर गुस्सा दिखाना, जस्ट लाइक that, ठीक है, गॉट it, हाँ है ना। तो भाई हम इसके लिए क्या कहते हैं, फ्राउन। ये जो छोटी सी एक एक्टिविटी है, बाल इसके बिखरे हुए हैं तो हमें समझ में आ गया है कि ये इंसान गुस्से में काबू से बाहर है। ये इंसान क्या है, आप कहोगे दोस्तों ये इंसान गुस्से में काबू से बाहर है। और गुस्से का अगर सिनोनिम, अगर गुस्से का हम सिनोनिम तैयार करें तो इसे हम कहते हैं फ्यूरी। क्या कहते हैं बच्चे? फ्यूरी, ठीक है जी। गुस्से को हम कहते हैं हिंदी में क्या, गुस्से को तो हिंदी में कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में एंग्री, और इसी को हम कहते हैं फ्यूरी, करेक्ट है, हाँ है ना। अब मेरे प्यारे दोस्तों यहां इनका मतलब क्या होता है, इनसाइड, यानी कि किसी के अंदर। फ्यूरी आपके सामने आ ही गया है।
ठीक है। और जब किसी भी शब्द के साथ हम एट जोड़ते हैं तो वो वर्ब बनता है, और किसी भी शब्द के अंत में एट जब जुड़ता है तो वो बनता है या तो टू कॉज या फिर जिसे हम कहते हैं टू मेक। क्या बनता है? या तो इसका अर्थ निकल कर आता है टू कॉज या फिर इसका अर्थ निकल कर आता है टू मेक, ठीक है ना जी। या तो किसी चीज को कॉज कर देना या किसी चीज को मेक कर देना, यानी कि किसी को बहुत बहुत ज्यादा गुस्से में भड़का देना, किसी को बहुत बहुत ज्यादा गुस्से से भर देना। मेरी बात समझ रहे हैं? ठीक है बेटा। तो क्रोधित करना, गुस्से में भर देना। आपसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन इसी क्वेश्चन का कैसे पूछे जाएगा? To make someone extremely angry, ठीक है बेटा। अच्छे से समझ आ गया ये शब्द कैसे हैं? अच्छे से समझ आ गए ये शब्द कैसे हैं? अब मेरे बच्चों इसी का एक एग्जाम्पल, आई वाज इनफ्यूरिएटेड, क्योंकि ये वर्ब है इसलिए वर्ब की थर्ड फॉर्म कैसे बना दी, ईडी लगाकर। I was infuriated by his arrogance. Arrogance किसे कहते हैं? एरोगेंस होता है प्राउड बिहेवियर। एरोगेंस का मतलब, चलो लिखकर दिखाओ फटाफट से, प्राउड बिहेवियर, लिखो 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 फटाफट से। एरोगेंस का मतलब होता है क्या बाबू? Proud behaviour. एरोगेंस का मतलब मैं इधर लिख देता हूं, जब कोई इंसान किसी के सामने घमंड वाला व्यवहार करे, है ना जी, जब कोई इंसान किसी का साथ घमंड वाला व्यवहार करे, और घमंड वाला कैसे व्यवहार करे? ऐसे व्यवहार करे कि वो किसी को अपने से ऊपर सोचता ही नहीं है, किसी को अपने से अच्छा सोचता ही नहीं है। जब आप किसी को भी अच्छे से, मतलब किसी के साथ अच्छे से पेश नहीं और सबसे अपने आप को सुपीरियर समझो, तो उसी को हम एरोगेंस कहते हैं। मेरी बात समझ रहे हैं? करेक्ट है। इसी को हम अगर नाउन की तरह समझे तो इसी को हम स्नोब भी कहते हैं। ये वर्ब भी है, नाउन भी है, ठीक है ना जी। इसी को हम किस नाम से जानते हैं बाबू? इसी को हम अगर समझने का काम करते हैं तो इसी को हम स्नोब भी कहते हैं, ठीक है ना जी। ये वर्ब की तरह भी यूज होता है, नाउन की तरह भी यूज होता है। अब आ जाओ भाई, इसके थोड़े से सिनोनिम पढ़ते हैं। सबसे पहले लिखा है फोमेंट। क्या लिखा है सबसे पहला शब्द? फोमेंट। फोमेंट का मतलब क्या होता है? किसी चीज में फोम आ जाना। आप इसको ऐसे समझो जैसे आपने इनो किसी ग्लास में डाल दी, आपने इनो किसी ग्लास में डाली, उसके बाद उसमें पानी डाला, पानी डालते ही क्या होगा? आप होगे सर खटाखट उसमें झाग उठने लग जाएँगे। That thing is called foment. एकदम से भड़क कर बाहर आना। फोमेंट का मतलब होता है एकदम से भड़क जाना, ठीक है जी। एग्जैस्परेट, ठीक है ना जी, ये शब्द हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आप इसको ये से भी याद कर सकते हैं, अपनी एक्स से तुरंत सेपरेट होने के लिए गुस्सा हो जाना, अपनी एक्स से तुरंत सेपरेट होने के लिए गुस्सा हो जाना। मेरी बात समझ रहे हैं? कभी-कभी ऐसी सिचुएशन होती है, हमारे सामने कोई भी एक इंसान है, है ना, हमारे सामने कोई भी एक इंसान है, अब उस इंसान से हमारा दिल टूट गया है। जब दिल टूट जाता तो हम क्या करते हैं भाई, है भाई, तब हमारा किसी भी इंसान से अगर मान लीजिए दिल कनेक्ट नहीं होता तो हम क्या करते हैं, उस इंसान से सेपरेट। इसकी स्पेलिंग याद करेंगे, चलो फटाफट से। सबसे पहले ई एक्स हम लोगों ने लिखा, ठीक है बेटा। इसके बाद हमने इसके साथ ए को जोड़ दिया। अब आ जाओ सेपरेट होने की। सेपरेट होने की स्पेलिंग के अंदर कुछ थोड़ा सा फर्क है, कभी पता चले सेपरेट की स्पेलिंग गड़बड़ कर दो। लिखो फटाफट से। अगला शब्द है जी एजिटेट। एजिटेट का मतलब क्या होता है? भड़कना, ठीक है जी। एजिटेट का मतलब होता है भड़कना किसी के भी खिलाफ। अगला शब्द है एंटा। एंटा के अगर हम बात करते हैं तो एंटा का मतलब हमें सभी को पता है जब हम किसी के विरोध में हैं। एंटा का मतलब क्या होता है भाई? जब हम किसी के विरोध में हैं, यानी कि किसी के विरोध में रहते हैं, किसी के विरोध में सोचते हैं, किसी के अगेंस्ट हो जाते हैं। करेक्ट हो गया भाई, हाँ है ना। अब आगे क्या लिखा, गोनाइज। गोनाइज, जी ओ एन का मतलब क्या होता है? जी ओ एन का मतलब साइड होता है या एंगल होता है, यानी कि एक ऐसी साइड जो किसी के ऑपोजिट हो जाए उसी को एंटागोन कहते हैं। एंटागोनाइज, I S E या आई जेड ई, किसी भी शब्द के अंत में, जैसे एट हमने लगाया, ठीक इसी तरीके से किसी शब्द के अंत में I S E या आई जेड ई लगता है तो उसका अर्थ भी क्या निकलता है? टू कॉज या फिर टू मेक। क्या मतलब होता है? टू फॉज, टू कॉज या फिर टू मेक। करेक्ट है? अरे हाँ है ना, करेक्ट हो गया। आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं। स्टर अप। स्टर अप का मतलब भड़क जाना, ठीक है ना। स्टर अप का मतलब क्या होता है? भड़क जाना। ये एक प्यारी सी फ्रेजल वर्ब है। अब एंटोनिम पर आते हैं। देखो जी, यहां तो बात हो गई हमारे सामने भड़कने की। किसकी बात होगी बेटा? भड़कने की। यहां पर बात हम करेंगे शांत होने की। तो शांत होने के लिए हमने क्या लिखा सबसे पहले? प्लाकेट। क्या लिखा है सबसे पहला हमने शब्द? देखो भाई ध्यान से, सबसे पहला शब्द हम लोगों ने लिखा है प्लाकेट, ठीक है जी। अब प्लाकेट में अगर हम पी एल ए सी की बात कर लें तो आप लोग बता दोगे पी एल ए सी का मतलब क्या बताया गया है? हम्म, प्लाकेट शब्द में अगर मैं पी एल ए सी की बात कर दूं तो आप मुझे बता दोगे पी एल ए सी का मतलब क्या होता है? देखो भाई कितने बच्चों ने पढ़ा हुआ है अपना पिछली क्लासेस का कंटेंट। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया उमीशा सिंह, बहुत बढ़िया। तो इसका मतलब हमें समझ में आता है, इसका मतलब हमें समझ में आता है किसी को प्लक मतलब खुश और एट का मतलब क्या होता है? टू मेक समबडी हैप्पी, ठीक है जी। एपीज, करेक्ट है। एपीज का मतलब होता है किसी को खुश करना, ठीक है ना जी। मैं आज सुबह न्यूज देख रहा था, आज जब मैं सुबह मतलब ब्रेकफास्ट करते वक्त न्यूज जब देख रहा था तो उसमें प्रधानमंत्री कहीं पर स्पीच दे रहे थे और उन्होंने कहा तुष्टीकरण, ठीक है ना जी, मैंने गलत लिख दिया। तो प्रधानमंत्री साहब कहीं पर इस शब्द का प्रयोग कर रहे थे और इसे कहते हैं तुष्टीकरण, ठीक है जी। तुष्टीकरण का मतलब क्या होता है?
है जी। तुष्टिकरण का मतलब क्या होता है? ये शब्द आपको न्यूज में बार-बार देखने को मिलता है। बेटा ये जो बच्चा रो रहा है ना, इसको क्लास से हटा दो, ठीक है। हाँ, फर्जी कमेंट करने वालों को क्लास में रखने की जरूरत नहीं है। टाइम पास करने वाले बच्चे होते हैं, अपने नाम बुलाने की हरकत करते हैं, इसको आप क्लास से हटा दो, ठीक है, माफ करना बेटा। तो भाई तुष्टिकरण शब्द यूज हुआ। अब तुष्टिकरण की मतलब क्या होता है? ये मतलब आजकल आप जानते हैं इलेक्शन का समय है और इलेक्शन के समय ये शब्द आपके सामने बार-बार यूज होगा। हर पार्टी अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए कोई ना कोई ऐसा काम जरूर करेगी, मेरी बात समझ रहे हैं। और इसी को हम कहते हैं तुष्टिकरण, और इसी को हम अंग्रेजी में कहते हैं थियरी ऑफ अपीजमेंट। क्या कहते हैं? Theory of appeasement. ये रहा अपीज, और जैसे आप इसके साथ जोड़ देते हैं मेंट तो बन गई थियरी ऑफ अपीजमेंट। इसी को हम क्या कहते हैं मेरे बच्चों? इसी को हम हिंदी में कहते हैं, इसी को हम हिंदी में कहते हैं भाईजान, क्या कहते हैं भाई? तुष्टिकरण, हम्म, अपीजमेंट। सॉरी ये रह गया भाई, ठीक है बेटा। तो ये आपके न्यूज में आपके हर जगह पर ये शब्द कहीं ना कहीं घूम फिर कर आता ही है, ठीक है बेटा। अब अगला शब्द हमारे सामने है सूद। ये सभी लोगों को पता ही है, सूद का मतलब होता है टू रिलैक्स, ठीक है ना जी, जब आप किसी इंसान को शांत करते हैं। और पेसिफाई का मतलब क्या होता है? जो किसी के गुस्से को शांत कर देता है, ठीक है बेटा। चलिए भाई अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Look at this one, look at this one. ये एक जूनियर खड़ा हुआ है या हो सकता है सीनियर खड़ा हो, चाहे कोई भी है। ये एक ऑफिस का सीन है। ये टेबल है जिसके ऊपर फाइल है, भाई साहब का अपना कॉफी मग है, और ये इस रिपोर्ट को हवा में लेके I don't care who the hell you are, कौन है तू, मैं डरता नहीं, ताड़ तिल्ले इल्ले, ठीक है भाई साहब। तो ये इंसान देखो आप, ये फॉर्मल ड्रेस में बैठा है, शूज इसके कहाँ है, पैर इसके कहाँ है, टेबल के ऊपर। अब इसको देखकर हमें समझ में ये आ गया, इसको देखकर हमें ये समझ में आ गया कि ये इंसान कैसा है। आप कहोगे सर ये इंसान असभ्य है, इसको सिविक सेंस नहीं है, इसको सामाजिक व्यवहार करना नहीं आता, घमंड से भरा है, है ना। थोड़ी देर पहले घमंड से भरा हुआ शब्द मैंने पढ़ा था, क्या चीज? एरोगेंस, स्नोब बताया था। अरे भाई साहब ये तो वही शब्द आ गया हमारे सामने, है ना। किसी भी शब्द के अंत में इश हम जब जोड़ते हैं तो वो एडजेक्टिव बनता है, और जब किसी शब्द के अंदर एडजेक्टिव हम जोड़ते हैं I S H लगाकर, तो इसका अर्थ निकल कर आता है रिलेटेड टू। क्या अर्थ निकल कर आता है? जल्दी से कुछ शब्द बनाकर दिखाओ मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी से कुछ शब्द बनाकर दिखाओ जिनके अंत में I S H आपको देखने को मिलता है। पहला शब्द मैंने बना दिया चाइल्डिश, यानी कि जो बचकाना हो, चाइल्ड से रिलेटेड हो, यानी कि बचकाना हो। जल्दी से बनाने की कोशिश करो। चलिए भाई कुछ शब्द बनाकर दिखाओ। जब आप शब्द बनाओगे तब आपको समझ में आएगा। Punish, selfish, publish, very good. Publish तो खैर एक अपने आप में वर्ब हो गई बेटा।
शाबाश, बहुत बढ़िया। बूरिश, कितना प्यारा शब्द बनाया भाई वाह। Peevish, I like it guys, बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं, बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं जी, बहुत बढ़िया। ठीक है बेटा, अब इसी का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हमारे सामने आता है जिसे हम कहते हैं having an offensive air. Air का मतलब घमंड भरा व्यवहार, ऑफ सुपीरियरिटी अपने आप को सुपीरियर मानना, एंड टेंडिंग टू इग्नोर, और कैसी आदत बनाना, इग्नोर करने की आदत बनाना, और डिस्टेन एनीवन, किसी को हतोत्साहित कर देना, रिगार्डेड एज इंफीरियर, किसी को हतोत्साहित कर देना। कैसे हतोत्साहित कर देना, उसको ये दिखाना कि तुम बहुत इंफीरियर हो, तुम्हारे बस का कुछ भी नहीं है। मेरी बात समझ रहे हैं? करेक्ट है, तुम्हारे बस का कुछ भी नहीं है, करेक्ट है भाई। चलिए बेटा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। इसके प्यारे से एग्जाम्पल पर लिखा है शी इज वंडरफुली नेचुरल, वो अपने आप में जब प्राकृतिक रहती है ना, नेचुरल रहती, बहुत वंडरफुल है ले, और बिना किसी घमंड भरे व्यवहार के। तो आ जाओ भाई फटाफट से इसके कुछ प्यारे से सिनोनिम पढ़ने की कोशिश करते हैं। पहला शब्द हमारे सामने आता है टॉप लॉफ्टी। सर पहले तो इस लॉफ्टी को समझ लो, लॉफ्टी का मतलब क्या होता है। लॉफ्टी एक बहुत प्यारा शब्द है। लॉफ्टी का मतलब अपने आप में एडजेक्टिव की तरह निकलता है हाई, ठीक है ना जी। ये है जमीन और ये है एक पहाड़, ठीक है ना जी। तो आप इस पहाड़ को क्या कहेंगे, इट इज अ लॉफ्टी, ठीक है जी, फाइन, इट इज लॉफ्टी, ठीक है। टॉप लॉफ्टी का मतलब जो बिल्कुल चढ़ गया है भाई साहब ऊंचाई पर, किसी से कोई लेना देना नहीं। हाटी, हाटी का मतलब घमंड भरा, ठीक है ना जी। हाटी का मतलब क्या हो गया, सिर्फ और सिर्फ आप एक ही बात कहेंगे सर घमंड है तो प्राउड, ठीक है ना जी। आगे शब्द हमारे सामने लिखा है सुपर सीलिशियस, ठीक है ना जी। अब सुपर सिलिशियस की अगर हम बात करते हैं तो इसकी स्पेलिंग को पहले याद करेंगे। सबसे पहले मैंने आपके सामने क्या लिख दिया बच्चों, सबसे पहले मैंने आप सभी के सामने लिख दिया सुपर, ठीक है जी, करेक्ट है। जब सुपर की हम बात करते हैं तो सुपर का मतलब होता है अबव या ओवर। चलो बेटा, सुपर का मतलब मैंने क्या बताया, अबव या ओवर। सुपर से कोई भी शब्द बनाकर दिखाएं, सुपर से कोई भी शब्द बनाकर दिखाएं, अबव या फिर ओवर, करेक्ट है, बात समझ गए। चलो भाई, अब सुपर के ठीक बाद हम लोगों ने लिख दिया सी आई, ठीक है जी, करेक्ट हो गया, सुपर सी। अब लियस इसके साथ जोड़ता है, यानी कि एल आई और ओ यू एस। स्पेलिंग याद हो जाएगी बेटा, स्पेलिंग याद हो जाएगी। जितनी बार हो सके लिखो, ऐसा मत सोचो कि एक ही बार आपने कोई स्पेलिंग लिख ली वो हमेशा याद हो जाएगी, नहीं बेटा। पेपर में सबसे ज्यादा गलतियां करता है कोई भी बच्चा स्पेलिंग्स की, और उससे भी ज्यादा मुश्किल होता है किसी भी vocab को यूं का यूं याद करना। आप अगर vocabulary को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटकर पढ़ लोगे तो आप उसे कभी भी नहीं भूल पाओगे। मेरी बात समझ गए भाई? हाँ है ना। सुपरसिलिशियस का मतलब हमें समझ में आता है ओवर किसी के जो हमें दिखाई देता है उससे ज्यादा वो करने की कोशिश करे। अगला शब्द हमारे सामने लिखा है स्नॉटी। क्या लिखा है बेटा हमारे सामने शब्द? हमारे सामने लिखा है स्नॉटी। अगर सिर्फ स्नॉट की हम बात करते हैं, अगर हम सिर्फ स्नॉट की बात करते हैं तो स्नॉट का मतलब क्या होता है?
स्नॉट का मतलब होता है ऊंची नाक वाला, ऊंची नाक वाला, ठीक है। स्नॉट का मतलब क्या होता है भाई? स्नॉट का मतलब होता है ऊंची नाक वाला। हम्म, ठीक है जी। एक ऐसा इंसान जो अपनी नाक हमेशा ऊंची रखता है। अब ऊंची नाक का मतलब ये नहीं है कि भाई साहब नाक के नीचे उंगली लगा के ऐसे चलता है, नहीं नहीं, ऊंची नाक वाला वो इंसान होता है जो किसी को अपने बराबर नहीं सोचता, ठीक है ना। अगर मैं इसके लिए फ्रेजल वर्ब यूज करूं तो इसी को हम कहते हैं to look down upon, to look down upon. सारे बच्चे इसी के लिए फ्रेजल वर्ब भी लिखेंगे। चलो चलो फटाफट से, टू लुक डाउन अपॉन लिखो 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 फटाफट से। हाँ हाँ हाँ, आपका कोई भी फ्रेंड, अगर आपकी कोई भी फ्रेंड नहीं है ना, तो आप उस इंसान के लिए ये शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। He is snotty, she is snotty, यानी कि ये हमेशा अपनी नाक ऊंची रखता है। इस मतलब है ये कुछ नहीं, दिखावा ऐसे करती है जैसे पता नहीं धरती पे इसके बराबर कोई है ही नहीं। अरे बावली कैसी बात कर रही है, ठीक है ना जी। टू लुक डाउन अपॉन लिखो फटाफट से। अब इसका मीनिंग मैं बोल रहा हूं, आपको लिखना है। लिखो लिखो, to treat someone, to treat someone, ठीक है जी, as if he were inferior. लिखो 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 लिखो, to treat someone as if he were inferior, किसी को ऐसे पेश आना कि आपके सामने वो इंसान इंफीरियर है, ठीक है जी। याद हो गया भाई, सेट हो गया भाई। पानी पीऊंगा बेटा, बेटा पानी पी लूंगा, टेंशन ना लो। अगला शब्द हमारे सामने लिखा परजम्पशस। क्या लिखा है? परजम्पशंस। प्री का मतलब बिफोर, बिफोर का मतलब पहले ही, सम, सम का मतलब जोड़ कर देना, और किस चीज को जोड़ कर देना जो हमारे सामने भरा पड़ा है, ठीक है ना जी। पहले से ही हमने उसके बारे में अपनी तरफ से क्या बना लिया, एक अनुमान बना लिया कि भाई साहब ये ऐसा है, ठीक है ना जी। अब एंटोनिम पर आ जाओ, हम्बल। हम्बल का सिनोनिम अगर मैं आपको बता दूं तो आप लिख दोगे कमेंट्स में क्या? मोडेस्ट। लिखो लिखो फटाफट से। मोडेस्ट होना, विनम्र होना। डेम्यूर, डेम्यूर का मतलब जो अकड़ के बगैर रहता है। सर यहां प्रिटेंशियस हमारे सामने वर्ड नहीं लिखा, लेकिन आप जानते हैं कि प्रिटेंशियस वो इंसान होता है दिखावा करता है। स्नोटी, अन लगाते ही नेगेटिव हो गया, है ना। अगला शब्द हमारे सामने ओस्टेंटेनियस, ओस्टेंटेशियस, इसी से अन लगाने का मतलब क्या हो गया? नेगेटिव। ओस्टेंटेशियस हम लोगों ने पढ़ा हुआ है शब्द, हाँ जी बाबूजी पढ़ा है ओस्टेंटेशियस, पढ़ा है जी। तो ये शब्द आपको बहुत अच्छे से अब अच्छे से पता होगा, ठीक है जी, करेक्ट हो गया भाई। पंजाबी में बोलो, नहीं नहीं नहीं, पढ़ो बेटा, पढ़ाई पे ध्यान दो पहले। अगला शब्द हमारे सामने है डिसेप्टिव। अगला शब्द हमारे सामने क्या लिखा है भाई साहब? अगला शब्द हमारे सामने लिखा है डिसेप्टिव। प्यारा शब्द है, पढ़ेंगे जरा ध्यान से।
प्यारा शब्द है भाई, पढ़ेंगे ध्यान से। डिसेप्टिव क्या कहलाता है? आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा, आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा भाई, जिसे हम लोग कहते हैं क्या, जिसे हम लोग कहते हैं डिसीव। पहले आप मुझे ये बताओ मेरे बच्चों, डिसीव की स्पेलिंग ये सही है? देखो मैं बिल्कुल नया नया आया हूं आपके इस परिवार में और मुझे कुछ नहीं आता। बताओ भाई डिसीव की इन दोनों में से कौन सी स्पेलिंग सही है? अरे यार पानी पी लेता हूं भाई, एक बच्चा पीछे ही पड़ गया, पानी पी लो। हम्म, अब मुझे बताओ बेटा डिसीव की कौन सी स्पेलिंग ठीक है? तो डिसीव की स्पेलिंग आपको याद करनी सिखाई थी बेटा, सी के बाद ई, ई के बाद आई हमें लगाना चाहिए, तो ये स्पेलिंग सही है, ये गंदा बच्चा हो गया, करेक्ट हो गया, हाँ है ना। अब आप अगर इस पिक्चर की तरफ ध्यान से देखोगे, आप सिर्फ यहां देखना है, इस छोटे से गोल के इस बिंदु पर देखना है, ठीक है। आप अगर इस पिक्चर को ध्यान से देखोगे तो आपको ये जो बॉल है और ये जो नीचे इसके बेस है, ये आपको घूमते हुए नजर आएंगे, है ना। आप कहोगे सर ये क्या है हमारे सामने, आपके सामने ये क्या है? आप कहोगे सर इसे देखकर हमें धोखा हो गया है, है ना, इसे देखकर हमें धोखा हो गया है, है ना। ऐसा लग रहा है जैसे ये टेबल घूम रही है या फिर ये बॉल घूम रही है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जब किसी भी इंसान से मिलते हैं तो वो अपना नकाब जो है ना, क्या है, या तो हटा लेते हैं या लगा लेते हैं, है ना। यानी कि उनके दिल में कुछ और होता है, उन्हें छल कपट करना है वो बाद में बताएंगे, पहले वो किसी और रूप में मिलते हैं। इसका मतलब भ्रामक, कपटी, मायावी, धोखे में डालने वाला, ठीक है ना जी। उसी को हम डिसीव से शब्द बना है डिसेप्टिव, एडजेक्टिव हुआ, क्यों? क्योंकि इसके अंत में आई वी ई जुड़ा है, ठीक है जी। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहता है likely to give a false impression, एक झूठा किसी के सामने इंप्रेशन देना, और to make somebody believe something that is not true, किसी को कोई ऐसी चीज पर विश्वास दिलाना जो सच नहीं है लेकिन सच का झूठा दिखावा किसी इंसान के सामने कर देना, ठीक है भाई, हाँ है ना। तो बेटा जी आ जाओ फटाफट से। वाटर इज डिसेप्टिव, पानी छल से भरा है, it is much deeper than it looks, क्योंकि जितना हमें दिख रहा है पानी के अंदर रिफ्रैक्शन होता है, है ना, रिफ्लेक्शन नहीं रिफ्रैक्शन होता है। हमें पानी जितना लगता है कि इतना गहरा नहीं है, लेकिन पानी उससे ज्यादा गहरा होता है, है कि जी, ठीक है भाई। तो आ जाओ कुछ सिनोनिम की बात कर लेते हैं। डिल्यूसिव, भ्रामक जिसे हम कहते हैं, क्या है डिल्यूसिव का मतलब? भ्रामक, ठीक है ना। अगर डिल्यूसिव से नाउन हमें पढ़ने को मिल जाएगा तो हम कहेंगे डेल्यूजन, ठीक है जी, ये पढ़ चुके हैं हम शब्द, ठीक है। फ्रॉड शब्द से बना है फ्रॉडुलेंट, ठीक है, फ्रॉडुलेंट लिखकर दिखाएंगे, चलो मेरे साथ साथ स्पेलिंग। पहले आप लिखेंगे फ्रॉड को, ठीक है जी, उसके ठीक बाद आप जोड़ देंगे यू एल को और इसके बाद में लिख देंगे ई एन टी, फ्रॉडुलेंट, खत्म, टाटा बाय बाय।
ठीक है जी। अगला शब्द है हमारे सामने फैलेशियस। फैलेशियस का मतलब जिसको देखकर आप फॉल हो जाएं, गिर जाएं, धोखा हो जाए। फैलेशियस का मतलब क्या होता है? भ्रामक, यानी कि जिसको देखकर हमें गलती हो जाए, गलतफहमी हो जाए। मेरी बात समझ रहे हैं? करेक्ट है। अगला शब्द है डिसीटफुल। वो जी वही स्पेलिंग जो आपको बताई थी उसी से याद होगी, सी ई आई, डिसीटफुल धोखे से भरा। और अगला शब्द हमारे सामने है बिगवाइल। बिगवाइल का मतलब क्या होता है भाई? बिगवाइल शब्द कई बार पढ़ चुके हैं भाई साहब, थोड़ा सा बता दो फटाफट से। बिगवाइल का मतलब क्या होता है? शाबाश, यानी कि जो अपनी तरफ किसी को कैप्टिवेट कर दे। इसी को अगर हम कहें तो जो किसी को अपनी तरफ विचार्म कर ले। विचार्म का मतलब क्या होता है? जो अपनी तरफ किसी को क्या कर ले, आकर्षित कर ले, जो अपने आप किसी को क्या कर ले, इनेमर कर ले। अरे सारे के सारे बच्चे लिख दो यार, तीन नए शब्द आपके सामने लिख दिए भाई, लिखो लिखो फटाफट से, तीन नए शब्द आपके सामने। बिल्कुल ठीक कहा, मोहित करना इसे हम कहते हैं। शाबाश भाई, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अपनी तरफ आकर्षित करना, सम्मोहित करना, बिगवाइल कहते हैं। ठीक है जी। अब आ जाओ भाई एंटोनिम से मिलते हैं। पहला हमारे सामने है फोर्थ राइट। राइट का मतलब सभी को पता है सही होता है, और फोर्थ का मतलब क्या होता है भाई मेरे बच्चों? फोर्थ का मतलब सभी को पता है जो आगे आने वाला है। ठीक है ना जी। फोर्थ राइट का मतलब जो आपके सामने है वो बिल्कुल सही है। ठीक है जी। अबव बोर्ड यानी कि जो आपने लेवल बनाया उस पर वो बिल्कुल सही खरा उतरना। रिलायबल का मतलब जिस पर आप विश्वास करते हैं, इस रिलायबल शब्द को आप बनाते हैं रिलाई से, और रिलाई का मतलब होता है टू ट्रस्ट। ठीक है जी। और रिलायंस का मतलब क्या हो गया? एंस जोड़ने की वजह से रिलायंस का मतलब होता है ट्रस्ट। ठीक है भाई। आगे हमारे सामने एक अगला शब्द लिखा है भाई, देखो सामने क्या लिखा है, स्ट्रीट। स्ट्रीट का मतलब सीधे सीधे, फॉरवर्ड। वो इंसान जो घुमा फिराकर छल कपट से किसी बात को नहीं कहता, जो कहना है वो साफ स्पष्ट कह देना है। ठीक है बच्चों, हर एक शब्द अच्छे से समझ आ गया भाई। चलिए भाई अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसको देखो जी, फूलों की रानी बहारों की मलका तेरा यूं गर्दन है भाई। गर्दन पकड़ ले अगर कोई खूबसूरत सी लड़की भाई साहब तो ऐसा ही मुंह बन जाता है, है कि नहीं? मेरी बात समझ रहे हैं? अब गर्दन पकड़ने का मतलब दो हो गए, एक तो इसको भाई एक्सट्रीमली एंगर आ गया, क्या हो गया? गुस्सा आ गया। गुस्सा आ जाए ना आ जाए, लेकिन भाई साहब किसी का अगर गला घोट दे तो ऐसे मुंह क्यों करे, सांस ही नहीं ले पाएगा, है कि नहीं? तो भाई साहब ये हो गया हमारे सामने एक सादा सादा मीनिंग क्या है, किसी का गला घोट देना, सांस रुकने की स्थिति। वर्ब है, इसी को हम कहते हैं चौक। ठीक है ना। इसको याद करने का तरीका भी है। इसको याद करने का तरीका क्या बन जाता है, अगर कोई बच्चा चौक खा ले, चौक तो सभी को पता ही है भाई, भाई हमारे जमाने के स्कूल में हुआ करता था एक चौक होता था, है कि नहीं? हमारे जमाने के स्कूल में ना एक भाई चौक हुआ करता था, सफेद सा होता था टुकड़ा और काला सा बोर्ड होता था, उस पे लिखते थे। अब जमाना बदल गया, अब आ गया डिजिटल बोर्ड का जमाना, है ना। आजकल के टीचर्स को भाई हो सकता है, टीचर्स को तो पता ही होगा क्योंकि सारे लगभग थोड़े से एज वाले ही हैं, आजकल के बच्चों को नहीं पता भाई साहब, है ठीक है। कौन कौन बच्चा, देखो एक, एक बच्चा कह भी रहा है हमारे सामने, मैं चौक खाती थी। अच्छा, तो कभी आप जब चौक खाते तो गला नहीं घुट जाता था, है ड्राई होता था बिल्कुल, है कि नहीं? बिल्कुल ठीक। कैल्शियम का टुकड़ा चौक होता है, ये भी सही कहा आपने भाई साहब। तो चौक का मतलब क्या होता है? जब आपका गला घुट जाए, ठीक है ना। टू बी और to make somebody unable to breathe, सांस ना ले पाए कोई भी, because something is stopping air getting into the lungs, क्योंकि किसी भी तरह से सांस हमारे लंग्स में नहीं जा रहा है। मेरी बात समझ में आ रहा है? हाँ है ना, सेट है भाई। अब इसी को अगर हम एग्जाम्पल से समझें, the coffee was almost too hot, बहुत बहुत ज्यादा गर्म थी कॉफी, इसलिए निगलना उसको ऐसा हो गया कि उसने क्या कर दिया, उसका गला ही चोक हो गया, गला ही अपने आप में क्या हो गया, रुक गया। करेक्ट है भाई, हाँ है ना। अब थोड़ी सी बात को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इसके सिनोनिम पर आते हैं। पहला शब्द है गैरोट। क्या लिखा है? गैरोट, ठीक है ना जी। गैरोट को याद करना है जी ए आर, इसके साथ हमने जोड़ दिया R O T E. R O T E का मतलब होता है किसी चीज का रुकना या किसी चीज का सड़ना, ठीक है ना जी। आपने रोट से ही पढ़ा है शब्द रोटन, ठीक है ना जी। आपने रोट से ही पढ़ा है शब्द कौन सा भाई? रोटन। और रोटन का मतलब होता है जो सड़ा हुआ कोई भी फल होता है, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगला लिखा है हमारे सामने शब्द स्ट्रैंगल। स्ट्रैंगल का मतलब क्या होता है? किसी का गला घोंटना, ठीक है ना जी। स्ट्रैंगल का मतलब होता है किसी का गला घोंटना। कभी-कभी देखा होगा ना आपने, फिल्मों में देखा होगा, किसी फिल्म में आपने देखा होगा कि कोई भी इंसान है जिसके गले में एक रस्सी बांधकर और दोनों तरफ से कोई खींचता है, that thing is called strangle, ठीक है ना, ठीक है। तो इसका अगर सही तरह से अर्थ समझना है तो रस्सी से गला घोंटना, रस्सी से गला घोंटना। आगे हमारे सामने लिखा स्मोदर। स्मोदर का मतलब क्या होता है? सारे बताऊंगा बेटा, ये सारे के सारे सीआईडी सीरियल से निकाले हुए शब्द हैं, ठीक है ना जी। अब भाई साहब ये है आप लोगों का, आप लोगों का नहीं, ये मान लीजिए एक फिल्म का सीन तैयार कर रहे हैं भाई साहब, ये एक बेड है, ठीक है जी। यहां पर एक सज्जन सो रहे हैं, ठीक है भाई साहब। अब एक विलन आता है, ठीक है ना, एक विलन आता है। एक बार विलन की स्पेलिंग लिख कर दिखाओ पहले, स्टोरी फिर उसके बाद आगे सुनाऊंगा। चलो भाई विलन की स्पेलिंग लिख कर दिखाओ, मैं लिखता हूं, आप मुझे बताना कौन सी स्पेलिंग सही है। विलन, कौन सी स्पेलिंग सही है? हाँ खैर विलन की स्पेलिंग तो तुम सही बता ही दोगे, देखी है कि तुमने भी श्रद्धा कपूर की तेरी गलियां गलियां तेरी गलियां, ठीक है भाई, देखी होगी, पक्की बात है, मैं समझ रहा हूँ विलन है कि नहीं। चलो भाई, तो विलन की स्पेलिंग आप लोग जानते हैं, तो विलन आता है और उसने उठाया एक तकिया। रुको भाई, तकिया उठाते हैं नीले रंग का, तकिया उठाया, इसके मुंह पे रख दिया भाई साहब, और वो इंसान यहाँ, क्योंकि विलन है ना भाई साहब, कप, अब कपड़े भी ऐसे ही पहन के आएगा, ये इसका हाथ और भाई साहब ये इसका गला दबा के इसको ढिंका चिका मारने की तैयारी कर रहा है। तो भाई साहब स्मोदर का मतलब समझ में आ गया क्या होगा, जब किसी का गला घोंट कर मारा जाता है। अब गला कैसे घोंटने का काम हो गया भाई साहब, गला घोंटने का काम। <laughs> वैसे वैसे सीन बहुत बढ़िया, क्या सीन बनाया गुरुजी, है कि नहीं, मजा आ गया देख के, नहीं भाई साहब? <laughs> ठीक है भाई साहब, यानी कि किसी के ऊपर ऐसा कुछ रख देना और उसको सांस ही ना आए, that thing is called smother. ठीक है जी। अब मेरे बच्चों ये आप लोगों का ना थोड़ा सा आप लोगों को बायोलॉजी का यूज करना पड़ेगा। कैसे भाई साहब, ध्यान से देखो, स्फिक्स क्या है भाई, और ए का मतलब नॉट, यानी कि जब आपके गले का ये हिस्सा काम करना बंद कर दे, एस्फिक्सेट इसे हम कहते हैं। ठीक है भाई, अरे हाँ है ना, सेट है भाई। चलो भाई एंटोनिम पर आ जाओ तो रिवाइव, किसी भी शब्द के अंदर वी आई वी देखने को मिलता है तो वो डेफिनेटली लाइफ की बात करता है। रीस्टोर का मतलब क्या होता है, किसी चीज को वापस नॉर्मल बना देना, ठीक है ना, to make normal, to make normal again, ठीक है जी, किसी चीज को दोबारा से नॉर्मल कर देना। आगे शब्द हमारे सामने लिखा है रिससिएट, रिससिटेट, इसको स्पेलिंग को याद करेंगे पहले। सबसे पहले री आपने चिपका दिया, क्या चिपका दिया सबसे पहले बाबू, री आप लोगों ने चिपका दिया, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने लगा दिया सुस्मिता सेन वाला सुस, सुस कर दिया भाई, है कि नहीं। इसके बाद हम लोगों ने लिख दिया क्या चीज, सिट, और इसके बाद हमने जोड़ दिया एट। सारे बच्चे स्पेलिंग को देखेंगे, री सस सिट, और उसके बाद क्या कर दिया एट, ठीक है जी। आगे लिखा अनक्लॉग, यानी कि रुकी हुए को खोल देना, करेक्ट है भाई, अरे हाँ है ना, सेट हो गया भाई। चले भाई थोड़ा सा आगे मेरे प्यारे भाइयों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है पंजेंट। पंजेंट शब्द हमने कई बार पढ़ा है, जिसका मतलब तीखा, बहुत मजबूत या कड़वा। जैसे देखा भाई साहब, सड़ी हुई सब्जी अगर आप खोलोगे लहसुन की तो अधिकतर लोगों को बदबू आती है। ये देखो लड़की कैसे नाक बंद करे बैठी, से ये नहीं पता कि लहसुन से ही सबसे ज्यादा ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है, बीपी की प्रॉब्लम सोल्व होती है, ठीक है, खैर कोई बात नहीं, ठीक है। पंजेंट का मतलब एडजेक्टिव हुआ, तीखा या बहुत मजबूत कड़वा, having a strong sharp taste, ठीक है जी, तीखा टेस्ट होना।
स्मेल होना, ठीक है ना जी। अब सोचो आपके सामने अगर आपका कोई दोस्त, अब गर्मी शुरू हो गई है, है ना जी, अब गर्मी शुरू हो गई है, मान लो आपका कोई दोस्त आपके सामने दोपहर दो बजे भाई साहब पांच किलोमीटर लंबी दौड़ लगाकर आए और आप बैठे हैं, आपके सामने आके दोनों बाहें ऊपर करके यूं खड़ा जाए, और भाई कैसा है, धुआं उड़ रहा है भाई साहब उसकी अंडर आर्म्स में। आप उस सिचुएशन में क्या होगे? ओ my God what a pungent smell, यही कहोगे, अरे हाँ है ना। मान लो आपका कोई दोस्त सुबह सुबह उठते ही ढाई सौ ग्राम लहसुन और ऊपर से आधा किलो प्याज खाकर आपके सामने मुंह खोल के कहता और कैसा है, तो सोचो भाई साहब क्या खतरनाक है। जो लोग मेट्रो में सफर करते हैं उनके साथ कई बार ऐसा धमाका होता है। भाई साहब लहसुन खाने वाला सुबह सुबह लहसुन लपेट के आता है और पूरी मेट्रो में लहसुन का भाई साहब आलम बना हुआ होता है, क्या मजेदार माहौल बना होता है, तुम सोच नहीं सकते पाजी। तो there is a pungent smell of, uh, क्या है, मैरुजुआना इन द एयर। मैरुजुआना को ही हम वीड कहते हैं। देखा आप लोगों ने नशेड़ियों को? है भाई, नशेड़ियों को देखा? मैरुजुआना एक नशे की एक बहुत ही वो, अ, मतलब हर्ब है, ठीक है, हाँ, गांजा जैसी टाइप का ही कुछ समथिंग है, ठीक है बेटा। आगे बढ़ते हैं बेटा, देखो ध्यान से क्या है, एक्यूट। एक्यूट पहला सिनोनिम क्या हो गया? एक्यूट। दूसरा क्या हो गया? परवेसिव। तीसरा शब्द क्या है? पेनिट्रेटिंग। अगला शब्द है स्टिफलिंग और ये है पिक्वांट, ठीक है जी। एक बार मुझे याद कराओ बेटा, पिछली क्लासेस में आप लोगों को ना ये वाला शब्द मैंने बताया था, एक बार मुझे याद करा दो भाई, ये वाला शब्द हमने पिछली क्लास में आप सभी के साथ पढ़ा था, इसका मीनिंग क्या होता है? चलो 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 फटाफट से बताने की कोशिश करना। पिक, थोड़ा थोड़ा लिखा करो बेटा, ठीक है ना जी। अब भाइयों आते हैं हम इसके एंटोनिम पर, माइल्ड, ब्लैंड। ब्लैंड की स्पेलिंग ध्यान से देखना, B L A N D, यानी कि जिसको हम देखकर खुश होते हैं, जो अपने आप में अच्छा होता है, ठीक है ना। प्लीजेंट इसी को हम कहते हैं, ठीक है जी, करेक्ट है भाई। चलो भाई अब थोड़े ईडियम्स एंड फ्रेजेस पर आते हैं। अब थोड़ी स्पीड बढ़ाने का वक्त आ गया। ईडियम्स एंड फ्रेजेस, निटी ग्रिटी, ये पहले भी हम पढ़ चुके हैं, जिसका मतलब होता है किसी महत्वपूर्ण पहलू, किसी मामले की आवश्यक पदार्थ या विवरण, यानी कि जो चीज इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं, उसके बारे में हम जिक्र करते हैं, उसके बारे में हम बातचीत करते हैं। कोई भी प्रोजेक्ट जब फाइनल स्टेज पर होता है तो अपनी पूरी टीम बैठकर उस चीज को फाइनल करने से पहले सोचती है क्या करने वाले हैं। मेरी बात समझ रहे हैं? Got it? मैं भी अपना जब प्रैक्टिस बैच शुरू करता हूं तो उससे पहले पूरी टीम में बैठते हैं और हम सारी चीजों को चॉक आउट करते हैं, प्लान करते हैं कैसे कैसे किस चीज को कैसे तैयार करना है। This thing is called nitty gritty. एक ऐसी informal term that refers to the most basic and important details और फैक्ट्स अबाउट समथिंग, किसी चीज के बारे में गहराई से बात करना। We finally go down to the nitty gritty of the problem. ठीक है बच्चे, अगले क्वेश्चन पर आते हैं, आ मूट पॉइंट, एक ऐसा पॉइंट जहां पर, एक ऐसा पॉइंट जहां पर क्या होने वाला है, एक ऐसा पॉइंट जहां पर हमारे सामने झगड़ा होने वाला है कि इस बातचीत का अब कोई सॉल्यूशन नहीं है। अगर सॉल्यूशन नहीं है तो चलो भाई, जिसके पास सॉल्यूशन है या तो कोर्ट है या कोई बड़ा बुजुर्ग है या फिर कोई पंचायत है, वहां चलते हैं, तब जाकर इस लड़ाई के झगड़े को खत्म करेंगे। उसी को हम अ मूट पॉइंट कहते हैं। कोई भी ऐसा मुद्दा, इशू, डिस्प्यूट, झगड़ा, that is open to debate और रिमेन्स अनसेटल्ड, जिसको सेटल नहीं किया गया। Now you can see there is an advocate, people are sitting before her and ये किसी मुद्दे को लेकर कोर्ट में पेशी कर रही है। It's a moot point whether the chicken और the egg came first. ये अपने आप में एक विवाद का मुद्दा है कि चिकन पहले आया या एग पहले आया। ये तो सभी को पता है, मुर्गी पहले आया, अंडा पहले आया, ये एक विवाद का सवाल है। क्वेश्चन एट हमारे सामने होता है on the spur of the moment. मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं सिर्फ स्पर का मतलब क्या है तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे सर स्पर का मतलब होता है टू इंसाइट। जब आप किसी को क्या करते हैं, आगे काम करने के लिए प्रेरित करते हैं, भड़काते हैं। चलो इसी को हम टू मोटिवेट भी कह सकते हैं, इसी को हम टू जी ओ ए डी भी कहते हैं, ठीक है ना जी। यानी कि जब हम फोर्स करते हैं किसी को आगे बढ़ने के लिए, ठीक है ना, ये अपने आप में एक तरह की इंस्पिरेशन है। मेरी बात समझ रहे हैं? स्पर को, ये तो हमने वर्ब का मीनिंग बताया, ठीक है। अगर इसी को नाउन की तरह हम लेकर चलते हैं तो स्पर इस तरीके का एक पॉइंटेड ऑब्जेक्ट होता है जो हाथी को चलाने के लिए यूज किया जाता है। इसके सामने एक पॉइंटर होता है, यू कैन सी, और साइड में भी एक नुकीली चीज होती है जो जानवरों को, जो बड़े-बड़े जानवर हैं उनको चलाने के लिए यूज होता है, दैट इज कॉल्ड स्पर, ठीक है ना। ऑन द स्पर क्या लिखा है, ऑफ द मोमेंट। इसका मतलब क्या हमारे समझ में आ गया, किसी भी मोमेंट किसी काम को तुरंत करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, एक्साइट कर रहे हैं, किसी निर्णय या कार्रवाई का झटपट या तत्काल होना। Used to say that a decision, action, etcetera is sudden and done within, या क्या लिखा है, विदाउट एनी प्लानिंग, बिना प्लानिंग के तुरंत किसी काम को कर देना, ठीक है जी। अब ये सज्जन है, फटाफट से किसी काम को करने के लिए निकल दिए हैं भैया। On the spur of the moment we decided to go to beach, beach जाने का हमने डिसाइड किया। अगला सवाल हमारे सामने आता है नॉट मिन्सिंग मैटर्स। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हम सिर्फ मिन्स की बात करते हैं तो मिन्स का मतलब होता है टू ग्राइंड, कभी-कभी इसी का मतलब होता है टू मिक्स। अगर हिंदी में हम इसे कहते हैं तो इसको हम कहते हैं पीसना, ठीक है ना। द, क्या लिखा है, नहीं करना, क्या, मिन्सिंग मैटर्स, मैटर्स को आपस में क्या मिक्स नहीं करना। आप जब भी कोई किसी तरह की समिट होती है, आप किसी चीज की पब्लिक प्लेस पर जब किसी चीज की घोषणा करते हैं तो you are not suppose to mince the matters, आपको मैटर्स को मिक्स नहीं करना चाहिए। आप जो बात कहना चाहते हो वो बात आपका बिल्कुल स्पष्ट तरीके से आपको कहनी होगी, साफ-साफ बोलनी होगी, to speak directly and honestly without worrying about offending someone. किसी को अपमानित होना पड़े ये ना सोचकर आप सीधी स्पष्ट बात कहेंगे, not to mince matters, I feel he should resign. किसी इंसान को रिजाइन कर देना चाहिए। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, स्ट्रीक ऑफ बैड लक, दुर्भाग्य की रेखा। स्ट्रीक का मतलब क्या होता है? लाइन, ठीक है ना। वैसे स्ट्रीक की अगर हम बात करते हैं तो स्ट्रीक को हम बाल भी कहते हैं, जो हमारी जुल्फों का एक धागा है, दैट इज आल्सो कॉल्ड बाल, ठीक है ना जी, ठीक है। और इसी का एक और अर्थ अगर हम समझे तो रेखा। हम्म, भाई साहब ये है आप लोगों का हाथ, देखो हाथ बना रहा हूं जल्दी से, कोई गुस्सा मत होना भाई साहब, ठीक है जी। ये है आप लोगों का हाथ। अब इस हाथ पर जो ये लाइनें बनी होती है, इन लाइनों को भी हम स्ट्रीक कहते हैं भाई। हाथों की ये जो रेखा है, है ना, हाथों की चंद लकीरों का ये खेल है बस तकदीरों का। स्ट्रीक ऑफ बैड लक, दुर्भाग्य की रेखा, दुर्भाग्य की एक अटूट श्रृंखला, अ पीरियड ऑफ टाइम, एक ऐसा समय जब किसी इंसान को या किसी ग्रुप को झेलना पड़ता है a series of unfortunate events, यानी कि दुर्भाग्य से भरे हुए बहुत सारी चीजें आपको देखने की पड़ती हैं, ठीक है भाई, हाँ या ना, मेरी बात समझ में आ गई बेटा। इसी को हम कहते हैं bad luck. It feels like I am on a streak of bad luck today. मुझे लगता है, देखो अब जैसे इस भाई को ध्यान से अगर आप देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा इसे क्रेडिट कार्ड की पेमेंट भी करनी है, जिसने इसे पैसा दिया था उस वो कर्जा भी वापस मांग रहा है, होम लोन की किश्त इसको देनी है, कोई इससे सवाल पूछ रहा है चिट्ठी का जवाब नहीं दे रहा है, कोई चिल्ला चिल्ला कर इससे कुछ पूछ रहा है, कोई इसका प्रेशर बढ़ा रहा है, यहां पर बार बार कोई फोन कर रहा है। There is a situation that says कि हर जगह इसके काम बिगड़े हुए हैं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। चलिए अब आप लोगों का टेस्ट शुरू हो रहा है, अब टूटने पड़ने की बात आ रही है भाई। तो सीपीओ टीयर वन से सवाल पूछा गया, सिनोनिम आप लोगों को बताना है एग्जैस्परेट का। एग्जैस्परेट का सिनोनिम आप लोगों को बताना है। थोड़े सा खींच के ला दो गड्डी नू। सारे बच्चे फटाफट से अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए, एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा भाई। तो क्या कहेंगे एग्जैस्परेट, तुरंत सेपरेट होने के लिए, तुरंत सेपरेट होने के लिए आप क्या करेंगे? इमिटेट नहीं, डेस्परेट नहीं, एप्रिशिएट नहीं, इनफ्यूरिएट, गुस्से से भरे होंगे, तुरंत अलग होने का काम करेंगे भाई। अगला सवाल हमारे सामने लिखा है, एंटोनिम आपको इसको बताना है भाई। स्टेनो का पेपर में पूछा गया स्नोबिश। स्नोबिश शब्द बना है किससे? स्नोब से, यानी कि वो घमंडी इंसान, हर बात में उसकी मैं है, वो अपने से ऊपर किसी को समझता नहीं है, वो अपने से सुपीरियर नहीं समझता। अरे ऐसे इंसान बेसलेस होते हैं, इनका कोई बेस नहीं होता, ये खोखले होते हैं अंदर से, दिखावा ऐसा करते हैं कि भाई साहब हमसे अच्छा कोई नहीं है, हमारे से अच्छा कोई काम ऐसा कर ही नहीं सकता, ये खोखले होते हैं बेटा, ठीक है ना जी। हाँ, जो जितनी मैं की बात करता है उसके पीछे कुछ नहीं होता है, और जितना हम की बात करता है वही सक्सेसफुल होता है।
हॉटी ये लिखा है, परस्निकटी या बेनिवोलेंट या स्नोटी, एंटोनिम आपको बताना है। स्नोबिस का स्नोटी ये तो सिनोनिम है भाई, ये भी सिनोनिम है। अब इन दो में से कोई एक बचता है तो आप क्या कहोगे सर? बेनिवोलेंट, क्योंकि ये अपने आप में नेगेटिव वर्ड है, बेनिवोलेंट पॉजिटिव है। खत्म, बात खत्म यार, बात खत्म, हम बात ही नहीं करने वाले अब इस क्वेश्चन के बारे में, बात खत्म। हमारे लिए क्वेश्चन लल्लू था, हम उड़ा दिए रहे ससुरे को, ठीक है ना जी। अब आपको एमटीएस की परीक्षा का सवाल पूछा गया है, आपको बताना है भाई इसका one word substitute. Having a strong और अनप्लीजेंट टेस्ट और स्मेल, इसी को हम क्या कहते हैं? रेजोनेंट, इल्यूमिनेटेड, एरोमेटिक, पंजेंट। आपने कहा स्ट्रोंग अनप्लीजेंट, नेगेटिव कैटेगरी का टेस्ट या स्मेल को बताता है क्या? ठीक है जी, ये सब हमारे सामने पिकाचू। ठीक है भाई, अगले क्वेश्चन पर आते हैं ladies and gentleman, look at the next question. One word substitution है, सीएचएसएल के पेपर में ये सवाल आपसे पूछा गया है मेरे मित्र सेन, क्या कहोगे? The state of being unable to breathe, जब सांस ना आए, है ना जी। वो गाना तो हमने सुना है, मुझे नींद न आए, ये गाना पहली बार सामने आया, मुझे सांस न आए, लगता है दिल्ली में आया है। <laughs> ठीक है, which causes somebody to die और टू बिकम अनकॉन्शियस, जिसकी वजह से कोई इंसान अनकॉन्शियस हो जाए, मर भी जाए। एमनीजिया, एस्फिक्सिया, अनीमिया या एलोपेक्सिया, बताओ भाई क्या कहेंगे? बढ़िया सवाल है दोस्तों। तो आप कहेंगे सर स्फिक्स थोड़ी देर पहले आपने बताया था, ए लगाते ही नोट आ गया, सब बाकी गद्दारी कर गए। ठीक है जी, फाइन। तो स्फिक्स हमारे सामने आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। आईबी सिक्योरिटी असिस्टेंट 2023 की परीक्षा से लिया गया सवाल है। लेडीज एंड जेंटलमैन, बताएं अपना आंसर, क्या कहेंगे आप? नॉट टू मिन्स मैटर्स, पहले मुझे इस मिन्स का मतलब बता दो, उसके बाद सारी कहानी आपकी मान लेंगे हम। मिन्स का मतलब क्या होता है अभी बताया बस, होले होले जल्दी बताएं फटाफट से। देखो एक बच्चा है जिसका नाम आर एल फैक्ट है। देखो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है बच्चों, आप ये अपने असली नाम रखा करो, ठीक है। ये आप ऐसे ऐसे नाम रखते हो ना, गेमर, ये वो, ये नाम मुझे समझ नहीं आते भाई, ठीक है ना। दुनिया चाहती है कि आपका नाम पूरी दुनिया में फैले, आप अपने नाम का ही कबाड़ा करे बैठे हो, है भाई। अपना असली नाम लिखो बेटा, यही आपकी पहचान है, ठीक है भाई। तो भाई हम देखेंगे मिंट, मिन्स का मतलब है मिक्स कर देना, ठीक है ना जी। To speak unreservedly, place full reliance upon, reliance पढ़ाया था शब्द। To doubt the matters at the hand, to procrastinate. Procrastinate का मतलब होता है किसी काम को आज के लिए नहीं कल पर टालना, तो बिना किसी के फेवर में सोचे बोल देना। अगला सवाल हमारे सामने है कैंडिड। आपको बताना है दोस्तों इस लिखे शब्द का सिनोनिम। शब्द है हमारे सामने कैंडिड, ठीक है जी।
My mother is a candid woman who never hesitated to say exactly what uh, uh, was on her mind. ठीक है जी, सीजीएल टीयर वन के पेपर में पूछा गया यह सवाल है भाई, ठीक है। तो भाई देखो, कैंडिड हम किसे कहते हैं? कैंडिड का मतलब होता है जो बिल्कुल डायरेक्ट है, ब्लंट है। कैंडिड का मतलब होता है जो बिल्कुल डायरेक्ट है या फिर ब्लंट है, ठीक है ना जी। आप में से कभी-कभी कुछ लोग फोटोग्राफ खींचते हैं भाई साहब, मान लीजिए आप गए हुए हैं किसी बीच पर और भाई साहब ये आपने जो है अपनी फोटो खींची है इस तरीके की, ठीक है, और आपने अपनी फोटो इस तरीके की खींच ली है और आपने उस पर कैप्शन डाल दिया कैंडिड फोटो। कैंडिड फोटो का मतलब क्या हुआ? बिना सोचे समझे एकदम से सीधे सीधे वो काम कर डाला। That thing is called candid दोस्तों। तो इस कैंडिड में हम क्या कहेंगे? नेव, रिजर्व, रूड नहीं, आप कहेंगे फोर्थराइट, जो बिल्कुल सीधा सामने स्पष्ट कहा जाता है, जैसा है वैसा है। तो आज के बाद जब आप कैंडिड वर्ड का यूज करोगे तो इसका मतलब होता है बिना सोचे समझे सीधा स्पष्ट डायरेक्ट ब्लंट, ठीक है जी। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो भैया क्या कहते हैं, ये सीजीएल मेंस की परीक्षा से लिया गया आपके सामने है क्या चीज, idiom on the spur of the moment. Spur के बारे में बताया था आप लोगों को। Being extremely careful, deciding after a lot of thinking, waiting nervously for something, acting impulsively without thinking, बिना सोचे एकदम से कोई काम कर बैठना, तत्काल प्रभाव से कोई भी काम कर बैठना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आर ओ ए आर ओ से लिया गया है। चलिए चलिए फटाफट से अपना आंसर बताने की कोशिश करेंगे। सवाल है हमारे सामने, choose from the options the correct antonym. Antonym आप लोगों को बताना है किसका, डेम्योर, ठीक है जी। <clears throat> एंटोनिम आप लोगों को बताना है तो इसे हम कहते हैं क्या, बताओ बताओ बताओ। वो इंसान जो हम्बल है, ये तो इसका सिनोनिम है, तो शाई नहीं, कॉय नहीं, क्या कहेंगे भाई साहब, एरोगेंट, घमंड से भरा हुआ इंसान। क्वेश्चन नाइन पर आ जाएंगे भाई, आपको बताना है इस लिखे हुए शब्द का एंटोनिम क्या होगा। फोमेंट, फोमेंट याद आया, पान, इनो में पानी मिलाएंगे, एकदम से, एकदम से इनो झाग बनकर बाहर आएगा, गुस्से में एकदम से भर जाना, गुस्से में एकदम से रिएक्ट कर जाना, इसको instigate, seize, prod, none of the above. MTS की परीक्षा में यह सवाल पूछा गया है। What do you say ladies and gentleman, the correct answer is foment, एकदम से गुस्से में बाहर निकलना। सीज का मतलब होता है रुक जाना, रुक जाना, ठीक है जी। बेटा एंटोनिम बताना है, एक बच्चे ने सिनोनिम बता दिया इंस्टिगेट, गंदा बच्चा, गंदा बच्चा। अब बताना मेरे को स्कोर दस में से कितने मार्क्स तुम्हारे आए हैं, अब बताना तुम्हारे दस में से कितने मार्क्स आए, पता चलेगा बेटा।
आपको बताना है मेरे प्यारे से दोस्तों इनमें से कौन सी गलत स्पेलिंग है। ये फेज 11 की परीक्षा से पूछा गया हुआ सवाल है। ओ बेटे सारी बढ़िया शब्द ही रखे हैं। पहले तो उसको पकड़ते हैं, री सुष्मिता वाला सी टीट, ये अपनी जगह बिल्कुल सही है। ए फिक्स अपने आप में सही है, ये भी अपने आप में सही है। आगे लिखा बेटा स्ट्रेट की स्पेलिंग ठीक है, फॉरवर्ड की स्पेलिंग ठीक है, ये भी अपने आप में सही है। अनप्रीटेंशियस ये भी अपने आप में बिल्कुल सही है। तो फिर यही गंदा बच्चा है, इसमें कोई गड़बड़ हो सकती है, इसी में कोई गड़बड़ हो सकती है। क्या गड़बड़ है बताएं जरा हमको, बताएं जरा हमको जामे का गड़बड़ हुई बे है। सुपरसिलिशियस अपने आप में गलत है, इसमें स्पेलिंग को तो ठीक करके दिखा दो बेटा। रोहिणी यादव सात बटे दस, नौ बटे दस, क्या बात है, हमने पूछा नहीं स्कोर बताने लग गए हैं। हाँ ये वो बच्चे हैं जो पेपर देने से पहले रिजल्ट घोषित कर रहे हैं। पकड़ो इनको, लगाओ सबको कोपचे में, फिनाइल पिलाएंगे आज इन सबको। तो सुपरसिलिशियस की स्पेलिंग आपने बिल्कुल ठीक बता दी सर, और कुछ नहीं, ठीक है जी। चलिए अब थोड़ा सा होमवर्क आप लोगों को जो करना है उसको देख लेते हैं, उसमें आप क्या करने वाले हैं। ठीक है भाई साहब, इधर आ जाओ फटाफट से। तो हैकेनाइड आप लोगों को बताना है इस लिखे हुए शब्द का जो सिनोनिम है इनमें से हैकेनाइड। ये D triple S B M T S ने पूछा है सवाल, टायर्ड, फ्रेश, अनकॉमन या न्यू। साथ साथ अगर आप आंसर्स बता सकते हैं तो you welcome, नहीं तो जब क्लास खत्म हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे आप इसके आंसर्स जरूर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव, आपको बताना है इस लिखे हुए किसी भी एक शब्द का एंटोनिम, ठीक है ना जी। His views on the matter are utopian, इसका आप लोगों का सिनोनिम बताना है, क्या है उटोपियन? रियलिस्टिक, आइडियल, प्रैक्टिकेबल या मटेरियलिस्टिक? बताएं जरा, आंसर बनाए, मैं कोई आंसर नहीं बताने वाला हूं, ठीक है जी। एक गाना सुना था मैंने कई साल पहले, मैं हूं ही नहीं इस दुनिया की, जो इस दुनिया का नहीं है, तू ही दिन चढ़े तू ही शाम हो। दस ग्रेड टू की परीक्षा से सवाल पूछा गया है, Mia is preparing for a marathon, pushing herself further with each training run. Despite setbacks and fatigue, she remains unwavering in her commitment to the race. लिखे हुए इस सवाल में आप बताएंगे कौन सा ईडियम बेस्ट बताता है मिया के अनवेवरिंग, जो हिले भी ना, डिटर्मिनेशन को, तो कौन सा ईडियम बताता है? To throw in the towel, to bite the bullet, या फिर बताएंगे टू कोस्ट टू विक्ट्री, ठीक है ना जी। आगे हमारे सामने कौन सा हो गया, to dig in your heels. आपके हिसाब से इस लिखे हुए सेंटेंस में सिचुएशन को कौन सी ईडियम बेस्ट एक्सप्लेन करती है, ठीक है जी, योर चॉइस, ठीक है जी। अगला सवाल हमारे सामने आता है, आपको बताना है बाबू स्पेलिंग किसकी सही है, ये असिस्टेंट टीचर की परीक्षा से पूछा गया सवाल है, ठीक है बेटा। सवाल है एवरिशियस, एवरिशियस, एवरिशियस इसे हम हिंदी में कहते हैं जिसके अंदर बहुत सारा लालच हो, बहुत ज्यादा लालच से भरा हुआ इंसान। ठीक है जी। अच्छा, कॉकटेल मूवी का गाना था ये, आओ हमको पता ही नहीं चला। सीएचएसएल परीक्षा का ये सवाल आप लोगों से पूछा गया है, इसका आप लोगों को बताना है one word substitution. A small organised dissenting group within a larger one. एक छोटा सा ऑर्गेनाइज्ड क्या है, डिसेंटिंग, जो विरोध करता है ग्रुप बड़े का, बैंड, सेट, फैक्शन या क्लस्टर, जो एक किसी बड़े, मेरे भाइयों जिसे हम क्या कहते हैं, जो किसी बड़े ग्रुप का विरोध करता है, उसी के अंदर एक छोटा सा हिस्सा बनकर, क्या कहते हैं उसे, बैंड, सेट, फैक्शन या क्लस्टर। ठीक है जी, बताने की कोशिश करें, है भाई। तो मुझे लगता है यही करेक्ट आंसर है, अफसोस गलत हो गया। मुझे लगता है यही करेक्ट आंसर है, अफसोस गलत हो गया। मुझे लगता है यही करेक्ट आंसर है, अफसोस गलत हो गया। फैक्शन इसे हम कहते हैं। ये बहुत ज्यादा यूज होने वाला शब्द है, आजकल न्यूज़पेपर में भी इसकी चर्चा है। बहुत सारी ऐसी पार्टीज हैं जिनके अंदर आप देख रहे हैं नेता इधर से उधर, उधर से इधर भटक रहे हैं, और उनका पहला कारण क्या है, फैक्शन। फैक्शन कहने का मतलब क्या हुआ, उनका उस पार्टी के लोगों से विचार नहीं मिलता, इसलिए वो अपनी पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल हो जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों, faction. And here we have the answer key to these questions. ये आप लोगों का जो क्लास वर्क था दोस्तों, ये होमवर्क है जिसमें एक्सप्लेनेशन भी दी है और ये आप लोगों के लिए करेक्ट होगा। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, अब मेरे भाइयों सारे बच्चे एक बार थोड़ा सा सामने आ जाएं, मेरे दो बातें करनी है मुझे मोहब्बत भरी। पहली बात तो बेटा अभिषेक यादव, आप एक ही कमेंट लगातार लिख रहे हो जी vocabulary बेसिक से होगा, ये सारी बेसिक से ही vocabulary होती है। ऐसे बच्चे होते हैं वही देखो लाचार इंसान, ठीक है ना, इनको जब कहा जाएगा कि भाई ये बेसिक से तब ये पढ़ेंगे, नहीं कहा जाए तो ये है कि कमेंट करते रहेंगे। अरे बेटे मेरे एलविश यादव, बेटा थोड़ा सा इंप्रूव कर अपनी समझ को, थोड़ा सा पढ़ा लिखा हाल हो, थोड़ा सा पढ़े लिखे बच्चों वाली बात किया करो बेटा। सारे के सारे बता आलिया भट्ट थोड़ी है इस धरती पे है, सारी क्लास के अंदर तुम्हें सब चीजें अच्छे से समझाई थी और बेसिक के लिए गड्ढे खोद दूँगा मैं vocabulary के, अजीब लल्लू है भाई। चलो मेरे भाई अब थोड़ी सी बात को ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग आपके साथ vocabulary की बहुत सारी क्लासेस कर ही रहे हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, ओके। और इसी बातचीत के साथ आप लोगों को यह भी ध्यान रखना है कि पेपर लगातार हमारे सामने आ रहे हैं। कल हम लोगों को पता चला है सीएचएसएल के एग्जाम के फॉर्म भरे जा रहे हैं और भाई हमारा जुलाई में पेपर है ना सर, जुलाई में हमारा पेपर है भाई, तगड़े होके तैयार कर लीजिएगा। ये जितनी भी वोकेबलरीज हम कर रहे हैं सारे एग्जाम्स की आप लोगों के काम आती हैं। इसके अलावा आप लोगों को सैटरडे को अधिकतर मैं ग्रामर की जो इंग्लिश एक्यूमेन, तो इंग्लिश एक्यूमेन से मैं आप लोगों के साथ मिलकर ग्रामर की प्रैक्टिस करवाता ही रहता हूं।
तो हो सकता है इस सैटरडे नाइट हम आप लोगों के साथ मिलें और हम लोग आप सभी के साथ मिलकर प्रोनाउन की प्रैक्टिस करेंगे। तो अपनी इंग्लिश एक्यूमेन से रिवाइज जरूर कर लीजिएगा भाई, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। तो चलिए, थैंक यू सो मच, खुश रहिएगा और मेहनत कीजिएगा मेरे बच्चों, लगातार पढ़ते रहें, लगातार मेहनत करते रहें, क्योंकि vocabulary कहीं से भी पढ़ो, कैसे भी पढ़ो, आपको हमेशा उस चीज़ का फायदा मिलेगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care.